हेलो नमस्कार साथियों, आज के वो बात करते हैं तो आज पुनः एक बार भारत की बेटी के द्वारा भारत का सीना गर्व से चौड़ा कर दिया गया। विशेषतः अगर जो बात करें तो आप ध्यान रखिएगा, सोलन की बेटी, क्या नाम है, सोलन की बेटी है बलजीत कौर। खास करके अगर जो इनकी बात करें तो माउंट एवरेस्ट समूह की जो पुमोरी चोटी है, क्योंकि आप भी जानते हैं माउंट एवरेस्ट पे कई सारी चोटियां हैं और उनमें एक चोटी है पुमोरी चोटी, तो उस पर फतेह करने वाली ये आपके प्रदेश की महिला हो जाती है। इनकी अगर बात करते हैं तो बलजीत कौर ने अपने साथी पर्वतारोही, अर्थात इनकी एक साथी थी जो राजस्थान से संबंधित थी, गुड़बाला, तो गुड़बाला के साथ मिलकर के ये 7161 मीटर ऊंचाई की जो चोटी होती है उस पर इन्होंने फतेह हासिल किया। खासा ध्यान रखिएगा, अगर इस चोटी की जब बात करते हैं तो पुमोरी चोटी पर फतेह करने वाली ये पहली भारतीय महिला है और इसी कारण से महत्वपूर्ण हो जाती हैं, खास करके बलजीत कौर। प्रमुखता से देखा जाए तो हिमालय के संदर्भ में देखा जाए तो आप भी जानते हैं हिमालय की बहुत सारी चोटियां हैं और उन्हीं सारी चोटियों के संदर्भ में देखा जाए तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, इन्होंने खास करके जब हम बात करते हैं किसका, बलजीत कौर का, तो बलजीत कौर ने पुमोरी चोटी पर फतेह हासिल किया। ध्यान रखिएगा, इसके अलावा और भी इन्होंने कई सारी उपलब्धियां हासिल की है, जैसे माउंट एवरेस्ट पे इन्होंने चढ़ाई की है, माउंट अन्नपूर्णा की जब बात की तो उस पर भी चढ़ाई की है, माउंट कंचनजंगा की जब बात की तो उसके ऊपर भी चढ़ाई किया और माउंट लहासो की जब बात की तो उसके ऊपर भी चढ़ाई किया। और इतिहास क्यों बनता है, क्योंकि इतिहास की जब बात की तो पहली बार तो उस चोटी पर चढ़ा जो कि सबसे दुर्गम माना जाता है। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो एक ही महीने में 8000 मीटर की जो ऊंचाई होती है उससे अधिक चार चोटियों पर इन्होंने चढ़ाई किया। आप देख सकते हैं कि Mount Everest, Mount Annapurna, Mount Kanchenjunga, Mount Lhasa, ये करीब करीब 8000 मीटर से ऊंची सारी चोटियां हैं और इन सारी चोटियों पे एक ही महीने के अंतर्गत चार अलग-अलग चोटियों के ऊपर इन्होंने क्या किया, चढ़ाई की। तो इस कारण से ध्यान रखिएगा, खास करके सोलन की बेटी बलजीत कौर, सोलन की बेटी बलजीत कौर जो कि इतिहास में पहली बार पुमोरी चोटी पर चढ़ाई की है और इसी कारण से इनका नाम महत्वपूर्ण हो जाता है। खास करके आजकल बेटियों का दिवस चल रहा है। अभी आपने देखा होगा कि यूपीएससी का रिजल्ट आया था जहां पे उत्तर प्रदेश की ही लड़की, खास करके जब हम बात करते हैं शर्मा जी की, खास उनका नाम आपने सुना भी होगा। अगर यहाँ पे बात किया जाए तो उन्होंने क्या किया, पहला स्थान हासिल किया। बेटियों की जब बात करें तो बेटियां आप भी जानते हैं कि देश के सीने को खास करके जब हम विश्व पटल की बात करते हैं तो उस पर एक अलग ही प्रभाव छोड़ करके जाती हैं। विशेषतः आज के बिंदु को यहीं तक रखते हैं, बाकी मिलेंगे किसी एक नए संदर्भ के साथ। आपका दिन शुभ हो।